प्यारे बच्चों, क्लास इलेवेंथ Political Science का एग्जाम हो चुका है। हम लोग आंसर की मिलान कर लेते हैं। वीडियो बनाने में थोड़ा लेट हो गया क्योंकि दनादन दनादन जैक ने एग्जाम लेना शुरू कर दिया है, जिसके कारण थोड़ा सा लेट हुआ है। फिर भी आप आंसर मिला सकते हैं। चैनल पर पहली बार है तो सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि ट्वेल्थ क्लास में महत्वपूर्ण प्रश्नों की जानकारी सभी विषयों की आपको इसी चैनल पर मिल जाएगी। तो चलिए हम लोग आंसर की मिलान कर लेते हैं। पहला आपका क्वेश्चन आया था कि भारतीय संविधान सभा का गठन निम्न में से किस योजना की सिफारिश पर आधारित था। तो ये जो आपका था वो था कैबिनेट मिशन योजना 1946 के आधार पर। अगला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं दूसरा नंबर। तो दूसरा क्वेश्चन कहता है कि संविधान सभा की प्रथम बैठक की अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता जो है वो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा ने की थी। तीसरा क्वेश्चन हम लोग देखते हैं क्या है। तो तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय संविधान की विशेषता नहीं है? तो कौन नहीं है? तो संघात्मक है, एकहरी है, दोहरी भी है। यहाँ पर आपका डी हो जाएगा, अध्यात्मक शासन प्रणाली जो है सो नहीं है। चौथा नंबर हम लोग देखते हैं क्या है। तो चौथा नंबर है कि संविधान संशोधन द्वारा संविधान में मौलिक कर्तव्यों को शामिल किया गया था। तो ये आपका जो होगा करेक्ट आंसर वो हो जाएगा बयालीसवां संशोधन। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, सर्वोच्च न्यायालय ने किस निर्णय में कहा कि हमारे मौलिक अधिकारों में कोई संशोधन नहीं किया जा सकता है? तो ये जो है वो है गोलकनाथ केस उन्नीस सौ सड़सठ। छठा नंबर हम लोग देखते हैं क्या है। तो किसने कहा है कि संवैधानिक उपचार उपचारों का मौलिक अधिकार भारतीय संविधान की अंतरात्मा है? तो ये कथन जो है वो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का है। तो आपका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। सातवां नंबर है आपका, चुनाव आयोग की स्थापना कब हुई थी? तो चुनाव आयोग की स्थापना 1950 में हुई थी। तो आपका डी करेक्ट हो जाएगा। आठवां नंबर है, अनुपातिक प्रतिनिधित्व की एकल संक्रमणीय चुनाव प्रणाली का प्रतिपादन किसने किया था? तो ये किया था थॉमस हेयर ने। यहाँ आठवां का ए हो जाएगा। नौवां नंबर है, राष्ट्रीय मतदाता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 25 जनवरी को। तो नौवां का बी हो जाएगा। दसवां नंबर है आपका, संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन को कौन बुलाता है? तो ये आपका राष्ट्रपति बुलाता है, इसलिए ए हो जाएगा।
ग्यारह नंबर है, लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन है? तो ये आपका मीरा कुमार है, ग्यारह का सी हो जाएगा। बारह नंबर है आपका, लोकसभा में बहुमत वाले दल का नेता कौन होता है? तो वो आपका प्रधानमंत्री होता है, तो यहाँ बी आपका करेक्ट हो जाएगा। तेरह नंबर है, राज्य का वास्तविक प्रधान कौन होता है? तो ये आपका मुख्यमंत्री होता है राज्य का प्रधान, तो यहाँ पर बी हो जाएगा, तेरह का बी। चौदह नंबर है, भारत में किसी विधेयक को धन विधेयक कौन प्रमाणित करता है? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, यहाँ आपका हो जाएगा लोकसभा का अध्यक्ष, तो यहाँ पर चौदह का डी हो जाएगा। पंद्रह नंबर है, राज्यसभा का सदस्य होने के लिए उम्मीदवार की न्यूनतम उम्र कितनी है? तो यहाँ हो जाएगा आपका तीस वर्ष। सोलह नंबर है, कानून के शासन का विचार किसने दिया था? तो ये दिया था आपका ए वी डाइसी ने दिया था, तो सोलह का सी हो जाएगा। सत्रह नंबर को देखते क्या है, वर्तमान में भारत में कुल कितने उच्च न्यायालय हैं? तो आपका उच्च न्यायालय है पच्चीस, तो यहाँ पर डी हो जाएगा। अट्ठारह नंबर है, भारत के किस राज्य में सर्वप्रथम पंचायती राज की स्थापना हुई थी? तो वो था आपका राजस्थान, अट्ठारह का डी हो जाएगा। उन्नीस नंबर है, राज्य के चुनाव आयुक्त की नियुक्ति कौन करता है? तो इसकी नियुक्ति जो है वो राज्यपाल करता है, इसलिए उन्नीस का सी हो जाएगा। बीस नंबर है, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया पर किस देश का प्रभाव है? तो यहाँ दक्षिण अफ्रीका का प्रभाव है, बीस का ए हो जाएगा। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है आपका, प्लेटो ने अपनी किस पुस्तक में न्याय संबंधी अवधारणा की व्याख्या की थी? तो द रिपब्लिक में की थी, इसलिए इक्कीस का बी हो जाएगा। बाईस नंबर है, किसने कहा है कि मनुष्य स्वतंत्र रूप से जन्म लेता है लेकिन हर जगह वह बंधनों में जकड़ा है? तो ये कहा था रूसो ने, तो यहाँ पर आपका बाईस का डी हो जाएगा रूसो। तेईस नंबर क्या कहता है बच्चों, ऑन लिबर्टी पुस्तक किसने लिखी थी? तो ये जो है लिखा था आपका जे एस मिल ने लिखा था, यहाँ पर तेईस का डी हो जाएगा। चौबीस नंबर है आपका, बीसवीं शताब्दी के किस एक महानतम व्यक्ति की आत्मकथा का शीर्षक लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम है? तो यहाँ पर हो जाएगा नेल्सन मंडेला, आपका ये करेक्ट है नेल्सन मंडेला। पच्चीस नंबर है आपका, जस्टिस शब्द लैटिन भाषा के जूस शब्द से बना है जिसका अर्थ है, तो उसका अर्थ होता है बांधना या बंधन, तो पच्चीस का सी हो जाएगा। छब्बीस नंबर है आपका, संघ या संगठन बनाने का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? तो ये आपका अधिकार है राजनीत राजनीतिक अधिकार है, तो 26 का बी हो जाएगा। 27 नंबर है आपका, बड़े लोगों का सम्मान करना कौन सा अधिकार है? तो यहाँ पर है वो नैतिक अधिकार है, 27 का डी हो जाएगा। 28 नंबर है आपका, सबसे पहले किस देश ने महिलाओं को मताधिकार दिया है? तो ये दिया था आपका न्यूजीलैंड ने, 28 का ए हो जाएगा। 29 नंबर है आपका, किस क्रांति ने राष्ट्रवाद की भावना को प्रेरित किया है? तो सत्रह सौ नवासी की फ्रांसीसी क्रांति ने, 1789 की फ्रांसीसी क्रांति ने, बी हो जाएगा आपका बच्चों। 30 नंबर है, निम्न में कौन धर्मनिरपेक्ष राज्य नहीं है? तो पाकिस्तान जो है वो धर्मनिरपेक्ष राज्य नहीं है, 30 का डी हो जाएगा। 31 नंबर है, संविधान अवज्ञा, सविनय अवज्ञा का नारा किसने दिया था? हम लोग सभी जानते हैं महात्मा गांधी ने दिया था, 31 का सी हो जाएगा। 32 नंबर है, भारत में नागरिकता कानून कब पारित किया गया था? तो ये पारित किया गया था आपका 1955 में, तो डी करेक्ट हो जाएगा। 33 नंबर है आपका, निम्न में कौन राजनीतिक स्वतंत्रता नहीं है? तो आपका आजीविका पाना नहीं है, यहाँ पर आपका 33 का ए हो जाएगा। 34 नंबर है, विश्व शांति बनाए रखने हेतु 1920 में किस अंतर्राष्ट्रीय संगठन की स्थापना हुई थी? तो राष्ट्र संघ की स्थापना हुई थी, यहाँ पर 34 का बी हो जाएगा। 35 नंबर है, भारत में नेहरू के नेतृत्व में विकास के किस प्रतिमान को अपनाया है? तो यहाँ पर अपनाया है लोकतांत्रिक समाजवाद को, तो यहाँ पर 35 का सी हो जाएगा। 36 नंबर है आपका बच्चों, राजनीतिक समानता की सर्वश्रेष्ठ गारंटी है, तो क्या चीज की गारंटी है? लोकतंत्र में, तो यहाँ पर 36 का ए हो जाएगा। 37 नंबर है, फ्रांसीसी क्रांति का क्या नारा था? तो इसका नारा था स्वतंत्रता, समानता, भाईचारा, तीनों था, इसलिए आपका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा। 38 नंबर है, सामाजिक जीवन की मूलभूत आवश्यकता क्या है? तो इसकी मूलभूत आवश्यकता जो है वो है अधिकार, 38 का डी हो जाएगा। और सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है आपका उनचालीस, ए थ्योरी ऑफ जस्टिस नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो ये लिखा है जॉन रॉल्स ने, यहाँ बी आपका करेक्ट हो जाएगा। और लास्ट क्वेश्चन है बच्चों चालीसवां नंबर, किस देश के संविधान को शांति संविधान कहते हैं? तो ये कहा जाता है जापान के संविधान को, तो 40 का सी हो जाएगा। बच्चों आप लोगों ने राजनीतिक विज्ञान में कितना स्कोर किया कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, बाय बाय।